हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ये HTML का बेसिक कोर्स है, इसमें हम HTML के बारे में पढ़ेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम list item के बारे में पढ़ेंगे। तो HTML में दो किस्म के list item होते हैं, एक ऑर्डर लिस्ट, एक unordered list. तो <clears throat> बेसिकली हम इसको HTML में लिस्ट को आइटम वाइज करने के लिए यूज़ करते हैं और इसी तरह हम सीरियलाइज़ करने के लिए आइटम को, मल्टीपल आइटम्स को यूज़ करते हैं। इसके अलावा हम साइड बार में साइड मेन्यू के लिए भी यूज़ करते हैं list item को, और टॉप में इनलाइन मेन्यू के लिए, नेविगेशन के लिए भी list item यूज़ होता है। तो चलते हैं, देखते हैं list item बेसिकली है क्या। तो ये मेरा कोड है, जैसे कि यहाँ पे ओ एल लिखा हुआ है, तो ये ऑर्डर लिस्ट है। मतलब ये कि ये इसमें नंबरिंग शो होगी, अल्फ़ाबेट का कोई भी ए से लेके A B C D, capital small दोनों किस्म के। इसके अलावा रोमन जो हमारी होती है अकाउंटिंग वगैरह, वो भी यूज़ कर सकते हैं हम इसमें। तो इसके अलावा ये यू एल टैग है, यानी कि ये हमारा अन अनऑर्डर लिस्ट होती है। इसमें जो हमारा list item है वो एक डिस्क या सर्कल वगैरह जो बुलेट्स वगैरह होती हैं वो शो होती हैं। तो आपको मैं चल के दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर हमारे list item one two three four five से आ रहे हैं लिखे हुए। तो अगर मैं चाहता हूँ कि हमारे जो इसकी टाइप है वो ए बी सी डी हो जाए, तो मैं यहाँ पर टाइप की जगह ए लिख देता हूँ। तो ये देखें ऑटोमेटिकली ये A B C D E हो गया। अगर मेरे को इसको कैपिटल में चाहिए तो मैं ए लिख दूँगा कैपिटल में, तो ये A B C D capital में हो जाएगा। इसके अलावा अगर मैं रोमन में लिखना चाहता हूँ तो फिर ये देखें ये रोमन में भी आ जाएगा। इसी तरह ये कैपिटल में है तो मैं स्मॉल में लिखना चाहता हूँ तो स्मॉल में आ जाएगा ये। तो ये इस तरह से वर्क करता है। इसके अलावा अगर आप इसको एक किसी ख़ास जगह से स्टार्ट करना चाहते हैं, जैसे कि मैं अगर इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दूँ और <clears throat> इसको यहाँ से मैं जैसे कि ऊपर है हमारा, अगर मैं आपको अभी दिखाऊँ, इसको मैं चेंज कर देता हूँ सिक्स सेवन एट नाइन, और अभी मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो देखें आप ये वन से ही शुरू हो रहा है दोबारा। तो इसको अगर आप सिक्स से स्टार्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको सिक्स लिखना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ से सिक्स से स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरह बाकी भी जो टाइप्स हैं उसमें भी हम यही फंक्शन है यूज़ कर सकते हैं स्टार्ट का। बाकी जैसे कि ए बी सी डी है उसमें भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ A B C D E आ गया। अगर मैं यहाँ पे अब एफ़ लिखूँ या ए लिखूँ तो देखिएगा आप, ये देखें ये एफ़ से स्टार्ट हो गया। तो ये इस तरह ऑर्डर लिस्ट वर्क करती है। इस तरह हमारे पास अनऑर्डर लिस्ट होती है। तो अनऑर्डर लिस्ट बेसिकली जो इसका डिफ़ॉल्ट होता है ये बुलेट होता है डार्क किस्म का। अगर मैं इसको चाहूँ सर्कल इसमें लिख दूँ तो इसमें सर्कल आ जाएगा, ये देखें। और इसके अलावा अगर मैं इसको स्क्वायर शेप देना चाहूँ तो ये देखें ये स्क्वायर में चेंज हो चुका है। तो फ्रेंड इसको हम इनलाइन भी लिख सकते हैं, उसके लिए हमें इनलाइन कमांड देनी पड़ेगी जो हम सी एस एस से कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये था आज का टॉपिक, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।